long term shares आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल में नए देखिए यहाँ पर सब्सक्राइब का लाल बटन दबा दीजिए और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोस की सूचना मिलती रहे। आइए आज बढ़ते हैं जिस कंपनी के बारे में, जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है जेके टायर। और देखिए यहाँ पे एक झलक देख लेते हैं जेके टायर के प्रोडक्ट्स की। अब ये जो टायर्स हैं, आपको ही पता है कि आने वाले समय में जो जितनी भी टायर कंपनीज़ हैं अच्छी अच्छी, तो टायर हमेशा बनाती रहेंगी, क्योंकि गाड़ी का कोई भी पार्ट्स हो, कभी-कभी होता है एक कार आपने ली उसमें कुछ एक ऐसा मेजर पार्ट होता है, इंजन होता है जो बहुत लंबे समय तक चलता है, लाइफ टाइम चलता है। लेकिन टायर्स क्या होते हैं कि इतने घिसते रहते हैं, घिसते रहते हैं, आपको जितना ज़्यादा चलते हैं उतने ज़्यादा घिसते हैं और उस हिसाब से आपको टायर बदलने पड़ते हैं। तो टायर हमेशा डिमांडेबल प्रोडक्ट है और तो ये कभी ख़त्म होने वाला प्रोडक्ट नहीं है। चाहे कारें उड़ने भी लगें तो भी वो दौड़ के ही उड़ेंगी, तो भी टायर चाहिए ही चाहिए। तो चलिए अब तो हमें ये बात हो गई कि ये सेगमेंट चलने वाला है। और यहाँ पे एक बेसिक पढ़ लेता हूँ मैं थोड़ी सी कि कंपनी कहाँ कहाँ क्या काम करती। JK Tyre is one of the largest tyre exports exporters from India, marketed in global markets for over 30 years. The sale footprint spread over 100 countries across 6 continents, operate through a strong and dedicated distribution network comprising of over 125 distributors apply and fully supported by the company's technical team. सौ से ज़्यादा देशों में टायर अपने सप्लाई करती है। और besides India, JK Tyre enhanced its global manufacturing spread throughout acquisition of a Mexico tire major Tornel in 2008. 2008 में टॉर्नल जो वहाँ की एक मैक्सिकन कंपनी थी उसको इन्होंने अधिग्रहण कर लिया, मतलब कि ले लिया, खरीद लिया, मर्ज कर लिया। Further strengthened the JK Tyres resolve for increased presence in NAFTA trade bloc and emerging economics of Central and South America, in addition to Mexico, to meet the increasing demand for 4 years in the global tire markets. We have entered into sourcing arrangements with tire companies in China for truck, bus, radial tires. Companies tires are marketed in 3 brands. तीन ब्रांड पे है ये, जेके टायर, विक्रांत एंड टॉर्नेल। तो चलिए बेसिक चीज़ें हमें मालूम पड़ गई, और अगर आप बहुत ज़्यादा कुछ जानना हो इसके बारे में तो इसकी वेबसाइट पे भी आप विजिट कर सकते हैं ज़रूर। आइए हम चलते हैं आगे की ओर। देखिए यहाँ पे जेके टायर का जो 5 अप्रैल फ्राइडे थी, आज संडे है, आज मार्केट बंद है। 5 अप्रैल 2019 को जो लास्ट प्राइस पे क्लोज हुआ था बानवे रुपये अस्सी पैसे पे, और इसने बीएसई पे, एनएसई पे था बानवे नब्बे पैसे, और 52 वीक लो बनाया था इसने चौरासी रुपये दस पैसे और हाई था एक सौ सत्तर रुपये।
तो हाई से तो काफ़ी नीचे है ये। अब देखिए यहाँ पे जो चार्ट है हाई अपने 170 से नीचे लगातार इसमें गिरावट है, कहीं भी ऊपर का साइन नहीं कि यहाँ पे आया हो ऐसा, थोड़ा सा ऊपर और फिर आता था फिर नीचे गिरता, लगातार गिरता गया। तो काफ़ी गिरावट है एक साल के अंदर इसमें। और अगर हम मार्केट कैप देखें तो 2285 करोड़ एक स्मॉल कैप कंपनी है। अर्निंग पर शेयर है ग्यारह रुपये सत्तर पैसे का। पी देखिए सेवन पॉइंट नाइन थ्री का, पी से के हिसाब से काफ़ी सस्ता, इंडस्ट्री पी ट्वेंटी टू की है। बुक वैल्यू है एट्टी फाइव पॉइंट फाइव सेवन की, प्राइस टू बुक है वन पॉइंट ज़ीरो एट की और प्राइस टू बुक भी ज़बरदस्त है। फेस वैल्यू अभी भी दो की है और डिलीवरेबल है फोर्टी थ्री परसेंट के आसपास। अब यहाँ पे देखिए बैलेंस शीट पे हम इस पर कर्जा देख रहे हैं तो कर्जा टोटल डेट है दो हज़ार नौ सौ अस्सी करोड़ और इसकी मार्केट कैप है दो हज़ार दो सौ पचासी करोड़। तो दो ये स्टैंड अलोन, ओ हो हो, कंसोलिडेटेड तो हमने देखे ही नहीं। कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड जो इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं वो ये हैं और उसमें जो बैलेंस शीट है उसमें चार हज़ार नौ सौ अट्ठासी करोड़ का कर्जा, इसमें पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का इन्होंने कर्जा ले रखा है। ठीक है, कर्जा लेके ये कंपनियां काम करती हैं, कर्जा लेना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन हद से ज़्यादा ले लेना है ये थोड़ा मैं अच्छा नहीं मानता। लोगों को भले ही लगता हो कि कर्जे से कर्जा लेके कोई व्यापार कर रहा हो तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आता हो। मैं ऐसा, मेरा ऐसा पर्सनल बिलीव है कि जो कर्जा वाली कंपनियां होती हैं उससे मैं दूर रहता हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, अभी हम स्टैंड अलोन पे ही काम करते हैं। स्टैंड अलोन में भी इतना ज़बरदस्त कर्जा है कि उतनी मार्केट कैप नहीं है। खैर आगे बढ़ते हैं, नेट सेल्स देखिए, हम देख लेते हैं क्वार्टर के ही देख लेते हैं फिर और क्या। आ, अभी हम सितंबर अठारह में जो नेट सेल्स थी उन्नीस सौ तिरालीस करोड़ की, वो हो गई दिसंबर अठारह में नाइनटीन उन्नीस सौ बाईस, मतलब यहाँ पे भी डाउन साइड है। और देखिए नेट प्रॉफिट यहाँ पे, यहाँ पे सितंबर अठारह में थी छिहत्तर करोड़ की, यहाँ पे दिसंबर अठारह में हो गई चौंतीस करोड़ की, यहाँ पे ज़बरदस्त डाउन साइड है। अब चलिए हम और भी दूसरी साइड पे भी देखेंगे। हाँ, यहाँ पे देखिए एनुअल देखते हैं, मार्च सत्रह से मार्च अठारह में जो नेट सेल्स में ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट मतलब बराबरी का ही मामला है। चलिए जो आठ हज़ार तीन सौ सत्रह करोड़ की थी वहाँ मार्च अठारह में हो गई आठ हज़ार तीन सौ सत्तानवे करोड़ की। एनीवेज ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी देखिए यहाँ thirty four percent down side है और नेट प्रॉफिट में भी, कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट में भी यहाँ पे eighty two point four one percent की डाउन साइड है और मार्जिन में भी यहाँ डाउन साइड है। तो लगातार इसमें प्रॉफिट में भी मार्जिन में भी डाउन साइड दिखा रहा है।
तो अभी इस हिसाब से फिर इसके रिजल्ट्स भी होंगे, इसके रिटर्न्स भी होंगे, सॉरी। हाँ, क्वालिटी देखिए, मैनेजमेंट रिस्क, ग्रोथ और कैपिटल स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे जो क्वालिटी इसको दिखाई दर्शाई गई है यहाँ पे average quality company. Sales growth देखिए 6.93% का, EBIT growth है 6.16 का। मैं कोई किसी कंपनी के खिलाफ बोलना नहीं चाहता, मैं क्यों बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन जो उपलब्ध है उस कंपनी की बैलेंस शीट, उसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स, उसके जो साइट से उपलब्ध हैं, तो वो सिर्फ जानकारी मैं दे रहा हूँ। ऐसा मेरा किसी कंपनी के अगेंस्ट में कोई या फिर फेवर में ऐसा मैं कुछ नहीं बोलता, क्योंकि फेयर जॉब करना है अपने को, अच्छे स्टॉक्स अपने इन्वेस्टर्स को बताने हैं। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ मत समझे कि मैं ऐसा बहुत अपनी तरफ से बता रहा हूँ। देखिए पी ऑब्वियसली हम देख ही चुके हैं, और आर ओ सी है देखिए 11.31% का, आर ओ ई है इसका 15.57% का। तो दोनों में थोड़ा सा बहुत ही अट्रैक्टिव नहीं लग रहे हैं, काफ़ी कम लग रहे हैं। और अभी वैल्यूएशन जो इस हिसाब से दी गई है वहाँ पे एक्सपेंसिव पे दिखा रहे हैं। फिर भी मुझे लगता है कि अगर जो लोग jk tyres आ, आ, मतलब जिनको पसंद हो कि भाई मैं मुझे लेना चाहता हूँ, क्योंकि अभी बानवे रुपये अस्सी पैसे के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, तो भी अभी वेट करें, क्योंकि होता क्या है ये सारी जो टायर की कंपनियां हैं निर्भर इन पे रहती हैं क्रूड ऑयल्स पे। तो क्रूड ऑयल्स क्या होता है कि जब उस भाव बढ़ जाता है तो इन पे थोड़ा दबाव पड़ता है और इनका प्राइस भी नीचे आता है। तो जब भी कभी आपको और सस्ते मिले तो ठीक है आप ले लीजिए, क्योंकि long term पर्पज़ से ही फिर सोचिएगा आप, ऐसा नहीं कि एक दो साल में आपको डबल हो जाए या फिर। और मुझे लगता है कि अगर आप टायर कंपनी में लगाना चाहते हैं कुछ पैसा तो और भी कई अच्छी कंपनियां हैं। तो पहले एक, एक वीडियो मैंने और बनाया हुआ है एक अपने चैनल पे, वो भी ज़बरदस्त टायर की कंपनी है BKT, तो वो भी देख लें और कंपेयर करें कि किस में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। उसका थोड़ा प्रीमियम ज़्यादा है, है ना, तो आप अपने हिसाब से फिर भी देखिए। यहाँ पे अगर आपको चालीस रुपये से नब्बे रुपये के बीच में कोई भाव मिलता है तो फेयर वैल्यू मिलता है तो ख़रीद लीजिए। और अगर आप अभी भी लेते हैं, अभी भी 92 के आसपास है, तो फिर लंबे समय का आप व्यू रखिए, क्योंकि अभी हम रिटर्न्स भी देखेंगे। फाइनेंशियल ट्रेंड देखिए पॉजिटिव है और रिटर्न इन्होंने यहाँ पे 10 सालों में 1113% के अट्रैक्टिव बहुत ज़बरदस्त रिटर्न है। 10 सालों में आपका पैसा 11 गुना से ज़्यादा हो चुका है और 5 सालों में 154% का रिटर्न है, यहाँ कम है थोड़ा सा, और 4 सालों में 21% का नेगेटिव है। जिन्होंने 4 साल पहले लगाए थे पैसे उनका यहाँ पे नेगेटिव में है और डूब गए हैं पैसे। और 3 सालों में जिनका, आ, जिन्होंने इन्वेस्ट किया था उनको 11.81% की अपसाइड है, तो 2 सालों में 30% करीब नेगेटिव में है, 1 ईयर में 42% की नेगेटिव, ईयर टिल डेट में 10% 11% के आसपास का नेगेटिव में, और 6 मंथ्स में 1.20 की अपसाइड है। 3 मंथ्स में यहाँ भी माइनस में है, 1 मंथ में भी यहाँ पे नेगेटिव में है, 1 वीक में भी 1% सवा परसेंट के आसपास अपसाइड है, 1 डे में भी यहाँ पे रेड में निशान है।
तो फ्रेंड्स अभी मैं क्या कहूँ इस स्टॉक के बारे में, मैंने सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन दे दी है आपको कि सितंबर अठारह में जो प्रमोटर्स की होल्डिंग थी एज इट इज़ है, दिसंबर अठारह में भी चलिए एक भी शेयर गिरवी नहीं, अच्छी बात है। और म्यूचुअल फंड्स की पाँच स्क्रिप्ट ने पैसे लगा रखे हैं और एफ आई आई इसमें फोर्टी फोर हैं, six point five one percent की, इंडिविजुअल है नाइनटीन पॉइंट एट परसेंट के आसपास। दोस्तों अभी मैंने आपको इस स्टॉक के बारे में बे, एक बेसिक बताया जो इन्फॉर्मेशन मुझे वेबसाइट्स पे उपलब्ध मिली, और एक लंबे समय की अवधि के अगर आप फिर भी इच्छुक हैं लेने के तो इसको थोड़ा और डाउन डाउन आने दीजिए, हो सकता है कि आपको नीचे के लेवल पर मिलता है। फिर भी मैं तो यही आप कहूँगा कि आप कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के ज़रूर मशवरा करें। मेरा काम था इन्फॉर्मेशन देना जो उपलब्ध था। Thanks for watching this video.